नमस्कार दोस्तों मैं राहुल सिंग एक बाद फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं मिशन ग्यान के यूटूब प्लेटफर्म पर कैसे हैं बालक बालिकाओं आई होप एकदम बढ़िया होंगे मजे में होंगे और जक्कास होंगे तो बालक बालिकाओं आज अपन लेका है करना मजा जाएगा आपको लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मद बूलेगा चलो साब शुरुवात कर दें क्या आप बोलो के सर कर दो शुरू चलो साब पहला कोशन देते हैं और टाइप नंबर 12 कोशन आपसे बोल रहा है कॉस्ट ट्वेंटी डिग्री कॉस्टी डिग्री कॉस्ट ट्वेंटी डिग्री की वैल्यू क्या होगी अब आप सोचोगे यार हमें तो यार यह पता था कॉस्ट थर्टी होता कॉस्ट फर्टी फाइव होता कॉस्ट इस्टी होता तो अपन निकाल देते हैं यहां कॉस्ट ट्वेंटी कॉस्टी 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 की वैल् इसको ठीटा मानते है अपन इसको अपन क्या मानते है प्यारे पालग बालिका हूँ 20 को 1, 20 मानारा है 경찰 8 मिलिक्ट Hagia 28 मिलिदा मिलिय की बहुत बड़िप इसको 20 20 को ठीटा मान रहा हूं, ठीटा मान रहा हूं किसको 22, तो देखो क्या फॉर्म बन रही है, ठीटा 60-ठीटा और 60-ठीटा, अगर इस तरह की फॉर्म बनती है, तो अपने उनकों कोश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, आईए मेरे साथ, देखो आपके साइन कॉस्च और 10 में क्लियर हो जाएंगे, इसको अपन एक पेज पर ले जाते हैं, सबसे पहले स्कूप पर ले जाते हैं थोड़ा सा, अभी आपके सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगे, देखो ध्यान से, इधर आ जाओं मेरे साथ, जैसे मैंने आपको बोला, कि भाईया, साइन, साइन ठीटा sin 60 म एनस ठीटा, और sin 60 फिलस ठीटा, sin 60 फिलस ठीटा, इस सारे कि इसमें multiply हमें साइन 60 फिलस ठीटा, अगर इस तरह की form बनुरिया, तो भैया, इसका answer कैसे निकालेंगे, 1 भाई 4 sin 3 ठीटा, 1 भाई 4 sin 3 ठीटा, क्लियर है कहानी, अब बोलो, Sir, एकदम क्लियर कोई दिक्कत वरी बात ही नहीं है मैंने बहुत बढ़िया अगर आपके cos आ जाए cos theta cos 60-theta cos 60 plus theta अगर इस तरह की form बन जाता है अपने इसको कैसे solve करेंगे आप बहुत के सार 1 by 4 cos 3 theta ठीक है यह theta कौन से है जो आपका सबसे छोटी value होगी वह यह आपका theta होगा आप बहुत के सार एकदम बढ 60-θ, 60-θ, 1060-θ, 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 अगर यह form मंतियस को अपन कैसे solve करेंगे, आप बोलो के सार 10 3 θ, यहां ध्यान रखना 10 के साथ 1 by 4 नहीं आता है, आप बोलो के सार बिल्कुल ध्यान रखेंगे साथ, तो उमीद करता हूँ कि आपको चीज एकदम clear होगी, अगर sign कायेगा तो अपन अपन ऐसे करेंगे, आप बोलो के सार 10 कायेगा तो अपन ऐसे करेंगे, सबको नजर आ रहे न, तीनो फॉर्मूले, आप बोलो के सार एकदम नजर आ रहे, colorful आपके लिए मैंने लिख दी है, बढ़ी ऐसी writing में लिख दी है, आप बोलो के सार एकदम clear है, अब इन फॉर्मू जो आपके सामने आया, वो किस फॉर्म में आया है, ठीक है, उसको पैचानना ही हमारा मकसद है, अगर समझ में आ गया, तो कोशन जल्दी सॉल हो जाएगा, नहीं समझ में आगा, तो बोलो के सार एक बोलो के सार 1 बाई 4 फॉर्म में अपन इसको सॉल्व करेंगे, चलो सा आ बोलो सार 2020 इंटू 3 कितना हो जाएगा, आप बोलो सार 60 हो जाएगा, यानि कितना आगया, कॉस 60 डिग्री आगया, अब तो कोशन खतम हो गया, प्यारे बालक बाले को इदर कितना आगया, 1 बाई 4, कॉस 60 की वैली कितनी होती है, आप बोलो के सार कॉस 60 की वैली होती है, 1 ब क्या होगी अब आप जल्दी से इस question को solve करके बताईए इस question का answer क्या है सबसे पहले हम इस question को पैचानना है कि यह 10 इदर को theta 60 minus theta 60 plus theta बन रहा है कि form आप बिल्कुल बन रही है जब बन रही है तो इसको अपन कैसे solve करते हैं आप फटाफ़ से बोलोगे इसको solve करते है 10 3 theta 10 3 theta इसी तरह से solve करते हैं कि आप बिल्कुल solve करते हैं लोग साब 10 theta कितना है आप बोलोगे साब सबसे चोटी वाली value यानि कितना हो गया 3 into 10 कितना हो गया 10 30 पता और 10 30 की value कितनी होती है आप बोलोगे साब नजर अब इससे पहले अगर आपने ऐसे questions नहीं कर रहे तो क्या आप इन questions को कर पाओगे आप बोलोगे साब पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि मैं 10 10 की value नहीं पता 50 की value नहीं पता 70 की value नहीं पता तो अगर यह चीज़ें आपके दिमाग में नहीं है तो बहिया डाल लो दिमाग के अंदर ऐसे question exam में पूछे जाते हैं चलो साब बढ़ जाए आप उससे बिल्कुल भढ़ जाए नेक्स question नहीं तरब बढ़ते नेक्स question आपसे क्या कर रहा है कॉसेक 20 कॉस 40 कॉस 60 और कॉस 80 डिगरी की value क्या होगी अब आप बोलोगे सर यह क्या हो गया यह क्या बला है अभी तो आपने सिखाया था कि भाई साब इस तरह के question आ रहे हैं तो अपने इसको फॉर्म में देखेंगे ठीटा 60 मानेस ठीटा 60 प्लस ठीटा यहां तो देखो 60 यह ठीटा 60 मानेस ठीटा लेकिन यह 60 हो रहा है यह तो प्लस माइनस में जाए नहीं रहा उदर 60 प्लस ठीटा हो रहा है मैंने कहा भाई एक बत एक चीज़ बता हो मैं ऐसे लिखू 1 इंटू 2 इंटू 3 ठीग है यह मैं इसको लिख दू 3 इंटू 2 इंटू 1 यह मैं इसको लिख दू 3 इंटू 1 इंटू 2 बताओ कोई फरक पड़ेगा कि आप बोले सर यह सारे के सारे किसमें multiply में है तो उसको आप इधर से उतर ले जा सकते हैं कोई भी number को आप इधर ले जा सकते हैं अपनी सुविधा के अनुसार आप बोलो के एकदम बढ़िया तो देखो मैं क्या कर रहा हूं उसने question में थोड़ को साइडम पर टक देखो कि मुझे को साइडम पर टक दिया अब देखो किसी बालक बालिका को अगर ज़्यादा दिमाग लगा के उसने बताया कि यह तो अपने थोड़े पहले ही solve किया था तो आप इस टेप जितने कम करते जाओं को इतना बहुत अच्छा है आप बोलो सर यह तो अपन ने वहाँ पहले भी solve किया था इसका आंसर कितना आया था आप उसे 1 by 8 आया था तो आपने क्या किया अगर आप intelligent हो आप में थोड़ा सा smartness है तो आप क्या करोगे इसकी वाली हुमें पता है और cost 60 की वाली हमें बिल्कुल पता है कितनी होती है 1 by 2 देखो एक से मिस करी और आपका answer आगया हमें सारा step थोड़ी नहीं करना है हमें जो जो पता है उसका यूज करना है अपने दिमाग को sharp करके चलोगे एक्जाम के अंदर तो बहुत अच्छा result आने वाला है प्यारे बाले क्लियर का नहीं आप बोलो के सार एकदम clear तो इस तरह के question कर दोग घड़ी आ गई आ गई चलो साब question को solve करने ही कोशिश करते हैं question ने बोला sine 12 sine 12 ठीक है फिर कितना है sine 48 एक बाल लिख लेते हैं question को sine 48 फिर कितना है आप बोलो के सार नहीं हो रहा है तो गड़ पर जाला हो गया इधार तो हो रहा है बाई साब यह theta हो गया 60 minus theta हो गया लेकिन यह पर 60 plus theta नहीं हो अगर 12 एड़ करेंगे तो 72 आना चाहिए था लेकिन यह तो 54 बैट है बाई साब इस question को कैसे solve करेंगे sign आया तो आया लेकिन अपने साथ क्या लेकिया है एक मुसीबत लेकिया आया अब इस मुसीबत का हल क्या है आप में से सोच सकता है कोई आप बोलोगी सर आप ही बताओ दो सर है try करो question को solve करने कि आपके दिमाग के अंदर क्या कर चल रहा है उसको एक बार कोशिश करो pen paper पर जादू राउल सर का जादू sign 12 ठीक है इधर कितना हो गया sign 48 मैंने का बहुत बढ़िया और मेरे को जो चाहिए था मैंने लिख दिया कितना sign 72 जो मेरे को चाहिए मैंने लिख दिया और इसको साथ में चलना है sign 54 अब कई गोलेंगा सार यह क्यों लिखा यहां तो change हो गया मै सार मैं इसमें पूरे मैं सबका डिवाइड किसका गर्दू sign 72 का अब बताओ कोई change होगा क्या हां बोलो सर अब तो वही हो गया तो कड़ जाएगा यह तो 1 हो जाएगा कोई फरक नहीं पढ़ रहा लेकिन आप question पर क्या फरक पढ़ने वाला है देखो ध्यान से अब question पर क् सब्सक्राइब को लिख सकते हैं 1 by 4 1 by 4 into sign 3 theta यानी sign theta की value कितनी है 12 12 into 3 करेंगे 36 किसी बालक बाली का हो कोई दिक्कत आप बोलो के sir कोई दिक्कत नहीं अब देखो हमारे साथ में उपर क्या चल रहा है आप बोलो के sir sign 54 चल रहा है मैंने का चलने तो साप नीचे कितना चल र साइन टू ठीटा क्या होता है 2 cost theta 2 cost theta sin theta 2 sin theta cos theta इसको change कर लेना एक बार 2 sin theta बोला सही लिख्ड गलत दिया 2 sin theta cos theta 2 sin theta cos theta ठीके साब आप बोलो के sir एकदम बढ़िया तो इसको open कर देते है अपन इस वाले को sin 72 को open कर देते है कितना हो जाएगा 2 sin 2 sin आपको half करना है कितना हो जा क्लियर है कि आप लोग से बिल्कुल यही होता है 2 sin theta into cos theta अब अपने देखा देखो द्यान से अब द्यान से देखना कमाल होने जा रहा है अब कमाल होने जा रहा है प्यारे वालग वाली कहों द्यान से यह गया किस से यह पूरा गया ठीक है यह 1 by 4 इसको 1 by 2 से multiply कर दे कितना अब लोग से 1 by 8 ठीक है उपर कितना चल रहा है आप लोग से साइन 54 चल रहा है मैंने का चलने दो एक बार बहुत अच्छी बात है नीचे का चल रहा है कॉस 36 कॉस 36 अब याद करो मैंने आपको जब फर्स डे पढ़ाया था दो तिन क्लास हो गई थी जब मैंने आपको बता साइन 54 वह जाएगा दो देखो उस दिन की चीजे आज यहां भी काम आ रही है यानि तर नीचे कितना आप लोग से साइन 54 आ अप देखो ध्यान से कुछ नजार आ रहा है कि अपने बिलकुल नजार आ रहा है यह पूरा का पूरा कड़िया 1 हो गया यान सर कितना आ बना दि जाता है उम्मीद करता हूं मज़ा आया होगा आपको इस कोशन को देखके मेंस में आने लाए कोशन था इसलिए मेंस में आया था ठीक है साब आगे तरफ बढ़े अब इस तरह कोशन आएंगे उड़ा दोगे क्या आप बोलो किसा थोड़ा सा दिमाग चलने लग गया उड़ साइन सेवन्टी डिगरी की वैल्यू क्या होगी आप कोशन क्या आपको पैटन फॉलो हो रहा है कि वह बने सा 6642 यह तो पैटन फॉलो रहा कहीं नहीं हो रहा मैंने क्यों चुपा हुआ है अपने को अपनी नजरों से पहचानना है इसको देखको कोशन को सौल करना सीको एक sin 66 sin 66 मैंने बहुत बढ़िया देखो theta 60 plus theta हो रहा है एक की कम है वो ले आएंगे कोई आपन लाना सीख गए sin 42 sin 42 इधर कितना कर दिया sin 78 sin 78 अब देखो द्यान से 60 minus theta 60 plus theta की form में लानी है अच्छा मुझे अगर इसको 60 plus theta तो है 60 minus theta करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा इधर आप बोलो सार 54 से multiply करना पड़ेगा तभी तो आएगा आप बोलो 60 minus ये theta 60 minus 6 करें कितना आएगा 54 आएगा यानि मुझे इधर क्याचिए 54 से ही है तो मैंने इसको थोड़ा सा इधर लिख देता हूँ इसको मैं थोड़ा सा इधर लिख देता हूँ इससे कहें आपका एकदम पूरा का पूरा gap बन जाएगा और अपना A की लाइन में question solve हो जाएगा ठीक है आज हो साब इसको मैं थोड़ा सा इधर लिख देता हूँ sin 6 degree और इधर कितना है sin 66 degree ठीक है आप बोलोगे सार इधर बढ़िया कितना है आप बोलोगे साइन sin 42 degree और यहां कितना है sin 78 degree ठीक है साब आप बोलोगे साइन बढ़िया अब मुझे यह तो समझ में आगए कि इस दर में को अगर sin theta 60 plus theta 60 minus theta बनाना है तो मुझे यहाँ पे कितना चाहिए आप बोलो सर साइन 54 चीए और मैस की खासियत का है जो चाहिए वह ला सकते हो अगर उपर 54 लिखा है तो नीचे डिवाइड करना पड़ेगा साइन 54 चे तब ही आपकी एक क्वेशन क्या होगी बैलेंस होगी ठीक है आप बोलो सर आप तो क साइन 18 से अपने इसको मल्टिप्लाई कर दिया थीटा हो गया नीचे कितना आ जाएगा आप बोलो सर बिल्कुल बन गया अब बिल्कुल बन गया हमने पहली स्टेप सीख ली और अपने उसको फॉलो भी कर दिया आप कोश्चन को सौल करने कोशिश करते हैं देखो वन रहा है उसको चलने तो उस पर रोकने कोशिश मत करो इधर आ जाओ इसको इधर सॉल करते हैं इधर कितना हो जाएगा वन बाई फॉर साइन थी ठीटा कितना है आप बोलो के सर एकदम क्लियर कितना हो जाएगा प्यारे बाले कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आप कुछ नजर आ रहा है कै? आप बोलो, गे सार, सबतो सब कुछ नजर आ रहा है देखो यह सइन एक ठीटेन एक टकट गाई धर से okay है? आप सॉन प्रोसेस करसे या इस तरह से को अपन सॉल कर सकते हैं यहाज कि उमीद करता हूं कि आप अगर इस टाइप के aujourd' rahat वें समयेगा भी तो आप उन questions को solve कर दोगे ऐसी निए चेह आप से उमीड है क्लियर कानि अप विराम दें आप विराम दें आप सी प्लस वाले जो फॉर्मूली होते है कॉसी प्लस डी वाले सैन पर वेस questions कैसे आते हैं चलो साब पहला ही question आप वही कोशन क्या है 2020 मेंस का question है यह मेरी तरफ से नहीं है तो आपके लिए मैं वही लेकर हूँ हर question tough थोड़ी न होता है प्यारे बालक बालक बालिक हूँ सारे question tough देने लग जाएगा तो भी करेगा कुछ question easy भी आते हैं simple formula पर sin c plus sin d पर क्या होता है एक बार लिख देता हूँ मैं sin c sin c plus sin d अगर इसको open करते हैं अपन तो कितना होता है आप लोग सार 2 sin c plus d by 2 c plus d by 2 और cos c minus d by 2 यही होता है कि आप लोग सार बिल्कुल यही होता है आपने first day यही सिखाये था ठीक है चलो साब अब value put करते है एक बार अपन value put करना सीख रहे है अपनी step मिस करना चालू करेंगा ठीक है cos c minus d यानि 75 minus 15 by कितना आ जाएगा ठीक है आप लोग सार बहुत बढ़िया चलो साब आगे solve करते हैं कितना हो जाएगाल इसको कोउषन को सब्सक्राइब कितनी होती है ठीक है को स्च थर्टी की वैल्यू कितनी होती है रोट 3 2 होती है टू से टू कड़ गया नहीं आपका अंसर कितना आगया आप बोलो सार रूट 3 अपॉन रूट 2 यह पूरे का पूरा एक साथ दिख रहा है कहीं बोले सर यह रहा ऑप्शन नमबर 20 दा करेक्ट अंसर 2020 में ऐसा कोशन पूछा गया था देख लेना ठीक है मेरी बात कते ही वरोस साइन 70 डिग्री प्लस कॉस 40 डिग्री अपॉन कॉस 70 डिग्री प्लस साइन 40 डिग्री अब आप सुचो के साथ इसमें साइन सी प्लस डी कैसे लगाएंगे आप लोग सार बिलकुल लगा देंगे देखो कैसे लगाएंगे देखो द्यान से इसको मैं थोड़ा सा नीचे ले पड़ेगा कभी ऐसा देखा है कि sin c plus cos d ऐसा थोड़ी नहीं होता है sin c plus sin d ठीक है तो इस तरह कोशन आएगा तो यह पन सॉल्व कर पाएंगे चलो आप कोशन को सबसे पहले इसको sin में change करते हैं आजो सब sin में change नपन करना बहुत अच्छे से जानते हैं sin इसको एक को change कर देना दोनों को change मत कर देना वापस सही हो जाएगा यहानि केतना हो जाएगा आप वालों के सर हो जाएगा sin 50 हो जाएगा क्या है आप वालों के सर एकदम कैसे हो जाएगा साइन 90 मैनस ठीटा, ठीक है साब आप लोग एकदम बढ़िया, अब तो देखो उपर बनेगे साइन C प्लस साइन D, अब अपन का लगा देंगे, साइन C प्लस डिवलाप फॉर्मूला, इदर से कोशन को सौल करने कोशिक करेंगे, मेरे साइन C प्लस D करेंगे, तो सटर प्लस पचास कितना होगए, 120, उप्लस बावाइट, यानी कितना हो जाएगा, अब लोग सर, इदर आ जाएगा 2 साइन 60 डिग्री आ जाएगा क्या आप अलोग सर एकदम क्लियर अपन अब step को मिस करना चालू कर रहे है ठीक है आज़ो cos c-d 70 में से 50 गया 20 20 में 2 का बाग दिया 10 ये लो साब अपने step मिस करना सीख लिया क्या आप अलोग सर बिल्कूल 2 से 2 कड़ गयाализ रहे हैं औलोग सर रहे हैं ये क्लियर कानी आप रहे हैं एक दम क्लीर आंसर कितना ब्लूट 3 में पनलोग सर बिल्कूल गुसर हैं चलिए-स आप और कोशन ले लेते हैं ँएक और कोशन ले लेते हैं अगला कोशन आप से कहा कर रहा है, sine 5A minus sine 3A, नीचे कितना है cos 3A plus cos 5A, अब आपको कहा करना है, वीडियो को pause करना है, ट्राइ करना है इस question को solve करने की, यह आपकी जिम्मेदारी है अब, देखो question को solve करते हैं सबसे पहले आजाओ मेरे साथ sine 5A minus का minus का sine 3A, नीचे कितना आजाएगा आप लोगे सर, इसको भी अपन plus इदर ले ले लेते हैं, cos 5A कोई फरक पड़ेगा कि कोई फरक नहीं पड़ेगा, cos 3A उपर देखो, जैसे उपर 5 ता ना नीचे 5, उपर 3 ता उसके नीचे 3 आगया, तो इस अपने कहा कि systematic डंग से अच्छा लगता है, ठीक है अपन 1, 2, 3 ऐसे plus करते हैं, कभी 3, 2, 1 ऐसे थोड़ी ना plus करते हैं, answer दोनों सा same ही आता होता है, लेकिन एक systematic डंग होता है, वो अपने को देखने में भी अच्छा लगता है और अपन उससे familiar भी होता है, ठीक है तो उपर कर दिया, 2 cos c plus d, 5 और 8 कितना हो गया, आप बोग सर, 5 और 3 कितना हो गया 8, 8 में 2 का divide दिया, कितना हो गया 4, कितना हो गया, 4 है, यह रहे कि आप direct कर रहे हैं अपन, अपने को ज़्यादा मगजबादी नहीं करनी, आप sign c minus d बोले तो, 5 में से 3 कितना हो गया, 2, 2 में से 2 का divide दिया, कितना हो गया, 1, 1 कर दिया मैंने था, ठीक है, c plus d c plus d क्या हो था, 2 cos 2 cos, आपके 5 और 3 कितना हो गया, 8 हो गया 8 में 2 का divide दिया, 4 हो गया ठीक है, अब इधर कितना आ जाएगा इधर आ जाएगा, कॉस कितना जाएगा, 5 में से 3 गया बया, कितना हो गया, 2, 2 में divide दिया 2 का कितना, 1, देखो इधर पूरा कड़िया sine upon cause से कितना होता है, आप बोलो के 10 होता है, कही नजर आ रहा है, कहां नजर आ रहा है option number c में नजर आ रहा है, और यही हमारे question का correct answer है, clear है समझ पा रहे हो, sine c plus sine d आप बोलो के sir, एकदम समझ पा रहे हैं, मजा सा आ रहा है चलो साब, बढ़ते हैं, एक और question लेते हैं, हाँ जी और यह जो question था ना, प्यारे बालक बाली कहो यह आपके आया था, 2018 means के इंदर 2018 means में पूछा गया question था, उठाके देखना कि sir, जूट तो नहीं बोल रहे कहीं 2018 means में question आया हुआ था तो देखो, अब इससे पहले भी question है, 2020 में वो आपने पहले-पहले किया था, sine c plus d में अब उसमें और इसमें देखो, फरक है आप लोसा बिल्कुल फरक है, अब ये question थोड़ा सा अच्छा लग रहा है देखने में भी बड़ा सा लग रहा है और वो question थोड़ा छोटा सा लग रहा था, तो सारे तरह question आपके exam में तूछे जाते हैं, चलो साब वही है, C plus d वा लई है, ये भी कोई alternate ही नहीं है, चलो साब, question को solve करने कोशिश करते हैं, आज़ो साब, sin x plus sin y, सबसे बहले 2 sin, अपन करते हैं, 2 sin वाला मलब लगा दे, sin c plus d वाला formula लगाओ मेरे साथ, फटावट लगाना, ठीक है, तो 2 sin 2 sin c plus d कितना हो गया, आप बोलो सार, x plus y x plus y, upon 2, मैंने का, बहुत बढ़िया किया, बहुत जबर्दस किया, अब इदर कितना जाएगा, आप लोगे सार, cos x minus y, x minus y, upon 2, मैंने का, ये भी बहुत अच्छा किया, ठीक है, ये दोनों काम बहुत ज़्यादा, अच्छे कि, इन दोनों को मैं ब्रैकेट में कर दूँ कि, आप लोगे सार, कर दो, थोड़ा सा, देखने में, सुन्दर से लगते हैं, into, अब sin x minus sin y, यानि, आप करोगे 2 cos x plus y by 2, और नीचे कितना जाएगा, आप लोगे सार, एक बार color change कर लो, यह लो साब color change कर लिया, cos x plus cos y, यानि 2 cos, 2 cos x plus y, x plus y by 2, बहुत बढ़िया किया सार, इधर कितना कर दिया, आप लोगे सार, इधर आ जाएगा, cos x minus y by 2, x minus y by 2, मैंने का, बहुत अच्छा किया, बहुत जबर्दस, ठीक है, केबल formula open किया, और कुछ नहीं क ठीक है, और इधर कितना आएगा, ध्यान रखने, इधर आजाएगा, sin x minus y, x minus y by 2, और मैंने बताया था, अगर c minus d अपन लिखते है, starting में, तो भार minus का sign ले लेना, भार किसका sign ले लेना, minus का, या फिर आपके लिखना d minus c, तब आपको minus का sign लेने की ज़रूरत नहीं आई थी के नहीं बता हीं थी, आप बोलो सर बिल्कुल बताए थी, अब देखो, कुछ कट रहा है तो काटो, to sign x plus y by 2, नजर आ रहा है क्या, आप बोलो के सर यह नजर आ रहा है, यह पूरा का पूरा यहां से गया, ठीक है, यह गया, लेकिन यह minus का sign लग रहा है, लगने द question था, लेकिन जिसको चारो formula पता है, वो इस question को क्या कर देगा, attempt कर देगा, जिसको पता नहीं है, चारो formula एक दोस ने याद कर लिए, उससे question solve नहीं होगा, clear है क्यानी, तो आज के बाद अगर आपके c plus d वाले formula आएंगे, उन पर basis questions आएंगे, तो आप निप्टाद होगे क क्या, आप बोलो को साब सल्टा देंगे, ये भी कोई पूछने की बात है क्या, चलिए साब अगले question की तरफ भढ़ें अब, आप बोलो से ब्लुकुल बढ़ जाओ, next question आप से क्या गरा है, if cos theta minus sin theta बराबर L, तता sec theta minus cos theta बराबर M, तो L square M square bracket के अंदर L square plus M square plus 3 की value आपको find out करनी है, बहुत जबरदस सा question है, अब अगर इस question को आप solve करने लगोगे, किस से formula put करने लगोगे, तो भाइया बहुत बढ़ा हो जागा, बहुत जादा lengthy हो जाएगा, हमें नहीं करना, कभी भी इस तरह का question आए, और आप exam में बैठे हुए, तो आपको क्या करना है, value putting वाल 1 by 0 की form नहीं बननी चीए, ठीक है, आप बलो सार बिल्कुल ठीक बात है, अब theta क्या put करें, माइन में click करेगा, तो हमेशा जब भी देखो, अलग-अलग ratio रहना, तो theta बरावर 45 put करो, theta बरावर कितना put करो, 45 put करो, उससे क्या फायदा होता है, उससे बहुत प्यारा सा बहुत बड़ी अच्छी बात है, तो अपन theta बरावर 45 put करते हैं इसके अंदर, चलो साप कोशिश करते हैं, question को solve करने की, आप इसको लिखने की ज़रुवत नहीं है, cos act theta, theta की जाएगा, cos act 45 की value कितनी होती है, आप बलो सार रूट 2 होती है, sign theta, sign 45 की लिए 1 of 1, root 2 होती है, औ तो यहां से question को solve करते हैं, LCM कितना आजाएगा, आप बलो सार, इदर इधर ही कर लेते हैं, इसके कितना आजाएगा, लो सार, root 2 आजाएगा, ठेक है, ऊपर कितना आजाएगा, 2 हो जाएगा, 2 में से वन इकतना 1, यानि इसकी L की value कितनी होती है, आप बलो सार, second root 2 होती है, cos theta की value कितनी है, cos 45 की value कितनी होती है, आप भलो sir, ये भी 1 by root 2 होती है, तो indirectly आपके direct वही तो बन रहा है, आप भलो sir, वही बन रहा है, यानि हम बोल सकते हैं, 1 by root 2, यही value किसकी है, आप भलो sir, m की भी यही value है, clear कहानी, तो indirectly देखो question अब कितना असान हो गया, देखो ध्यान से अब इदर आजो, केवल value put करनी है, और आपका answer आजाएगा, l square, l square की जगे कितना रखना है, आप भलो sir, 1 by 2 रखना है, सजाने की जवरतनी है, m square, 1 by 2 कर दो, square कर दिया, l square की जगे 1 by 2 कर दिया, m square की जगे 1 by 2 कर दिया, plus का 3 अपने साथ, चली रहा है, यहां कितना हो गया, 1 by 4 हो गया, आदा आदा कितना हो गया, 1, 1 plus 3 कितना हो गया, 4 हो गया, 4 से 4 कर गया, answer कितना हो गया, यह लो साब, कहानी कतम, पैसा आजम, option number 2 is the correct answer, अब इस तरह से question के approach आप लेके जाओगा, exam में, तभी तो question आपको सही number देगा, within time देगा, नहीं तो भाईजा करते रो, formula लगाते रो, बहुत time लग जाएगा, इतना time आपको देता नहीं है, कोई भी examiner, चलो साब बढ़ते हैं, question की तरफ, next question आप से क्या कह रहा है, question आपको बोल रहा है, x sin3 theta plus y cos3 theta is equal to sin theta into cos theta, तता x sin theta बराबर y cos theta हो, तो x square plus y square की value क्या होगी, बहुत जबरदस question आगया, बहुत आपके जो आप value put करते हो, उसमें, और जो आप पूरा process करते हो, उसमें कितना दा time बचता है, कितना difference दा time का, एक बार basics से समझ लेता है, नहीं है, यह लो साब आजाओ मेरे साथ x, और मैंने आपको हर एक चीज़ का basics बताया है, मतलब आपको मैंने even जो कैसे formula generate होते होते है स्टार्टिंग में वो भी समझा है, वो भी रटा है, नहीं है, तो इस बात को आप लेके लाएक ही, नहीं है, चले इसाब बढ़ते हैं आगे, xn3 ठीटा है अपने पास, आप बहुत बढ़िया चल रहा है, बहुत जबरदस चल रहा है, जो भी चल रहा है, मज़ेदा चल आप देखो, आप मुझे question को solve करना, x square plus y square की value निकालनी है, निकालते हैं साब, अच्छा, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, x sin theta into sin square theta, बोले सार बिलकुल लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, plus का y cos cube theta, y cos cube theta चल रहा है, और साथ में यह आपके चली रहा है, इसक मैंने लिख दिया, 1 minus cos square theta, 1 minus cos square theta, ठीके साब, plus का y cos square theta चली रहा है, y cos cube theta चली रहा है, और यह बराबर में sin theta into cos theta आपके चल रहा है, अब ध्यान रखो, x sin theta बराबर आपको question में कि मैंने क्या लिख सकते हो, y cos theta लिख सकते हो, इसकी जगे, तो मैं इसकी जगे क्या लिखता ह मैंने क्योंगा, pen change कर लेता हूँ, y cos theta होगे अधर, आप बहुत बढ़िया बात है, y cos theta होगे अधर, 1 minus cos square theta चली रहा है, 1 minus cos square theta चली रहा है, ठीके, plus का y cos cube theta, y cos cube theta, यह भी आपके सामने चली रहा है, बराबर आपके सामने जो चल रहा है, उसको as it is चलने देना, अब इसको multiply गरो, कितना होगा, y cos theta, y cos theta minus, y cos theta को cos square theta से multiply करें, कितना जाएगा, y cos cube theta, यही आजाएगा, कि आप बल्कुल यही आएगा, plus का y cos cube theta, अब देखो, बराबर में आपके जो चल रहा है, इसको चलने देना, ध्यान से देखना एक बार, देखो, यह plus का, यह minus का दोनों cancel out हो ज को भी लिख लेते हैं, कितना, sin theta, cos theta, sin theta, cos theta, ठीक है, आप लोगे सार एकदम बहुत अच्छी बात है, अदेखो, cos theta से cos theta कट गया, यानि sin theta बराबर क्यों हो गया, y हो गया, sin theta कितना हो गया, sin theta बराबर हो गया, y सब y हो गया, ठीक है, sin theta बराबर y हो गया, अब आप value तो आप यहां value put कर सकते हो, x sin theta की जगे का लिख सकते हो, y लिख सकते हो, ठीक है, यह लो साफ y लिख दिया, बराबर कितना है y cos theta, यह लो साफ, आप देखो y से y कड़ गया, यह लो सर्फ cos theta कितना गया, आपके x आ गया, यानि आप x की जगे का लिख सकते हो, cos theta, y की जगे का Y Square आपसे पूछा था पूछा था तो अपन एक्स की जगे के लख comparable यज रीटा हो जाएगा ठीक है और य की जगे कि-2que स्क्वेर की जगे और यह तो आपके इंटिटी बनके इस कांसर कितना गया वन आ गया उप्शन नमबर वन और ऑप्शन नमबर डी इस दा करेक्ट आंसर अब यह बेसिक है इस को सॉल्व करने का आप देखो कानी मज़ेदार कानी आप मैं आपको सिखाता हूं अगर आपको ऐ सबको नजर आ जाए जो मैं आपको समझाना चाहरा हूं डिफ्रेंस जो मैं आपको बताना चाहरा हूं वो देखना अब एक बार ठीक है सब कुछ एकदम क्लियर हो जाएगा आपकी आखों के सामने होगा जो भी कुछ होगा अपन ऑथेंटिक बात पर बिलीव करना सिखाते आपको एक साइन क्यूब थिटा बलस वाई कोस्ट थिटा अच्छा मुझे समझाना इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं का एक साइन ठीटा जो आपके सामने गिवन है एक साइन ठीटा बराबर वाई कॉस्ट थिटा अब अपन जो वेलू पूट करते हैं वह वहाला तरीका कर दिए कर लिख सकते हो उसक्ते हो ऑर ये बराबर कि चल रहा है साम की जागे कितना एक्स तॉमन कै रहा है इसमें से इसमें कितना बन जाएगा यह स्क्वेर बच जाएगा और आपके चल रहा है इदर x y चल रहा है यह कट गया यहां से आपको दोने चीज़ समझा दी कि भाई या तो ऐसे कर लेना या वैसे कर लेना जब आप एक्जाम में ऐसे करके आओगे तब आपको नंबर मिलेंगे जल्दी नहीं तो ऐसे तक करके आजादना न ठिक्कर में अब क्लियर है आप लोग साथ एकदम खेल यह कलियर है बढ़ते हैं लिए कोशन की तरफ और आज का लास्ट कोश्शन और आपकी trigonometry के जो type है उसका भी last question है ठीके साब आप लोग एकदम भढ़िया कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसके बाद अपन क्या करेंगे mislinious questions करेंगे trigonometry खतम नहीं हुई अभी अभी अपन mislinious questions करेंगे maximum minimum पड़ेंगे तब आपकी पूरी trigonometry खतम होगी मतलब इतना सारा package आपको मिल जाएगा कि आपको कहीं हो जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी सब कुछ आपको यहां बनाया मिल जाएगा question आपको क्या गए रहा है x बराबर a sin theta प्लस cos theta इंटू बराबर आपको कॉमा लगा के दे रहा है y बराबर b sin theta मैनस cos theta तो आप से बुछ रहे है x square upon a square plus y square upon b square की value क्या होगी अब देखो इसको अपन solve करने बैठेंगे तो सुबह से शाम हो जाएगी अब अपने question कैसे solve करना है अपने को value put करने है करो साब करते है value put question को solve करने कोशिश करते है जल्दी से आज हो साब फटा फट से मैंने आपको एक चीज बोली थी value put करनी है तो आपके 1 by 0 की form नहीं ब रखना तो इसको मैं लिख सकता हूँ एक्स बराबर ए ठीक है बराबर sin theta cos theta sin theta plus cos theta लिख सकता हूँ गया आप लोगैशआ एकदम theta बराबर 90 रकते है जब theta 90 रखेंगे तो यह cos theta zero हो जाएगा तो X upon A वराबर क्या बच्चेगा, sin ठीटा बच्चेगा, ठीक है, और Y upon V वराबर कितना बच्चेगा, आप बोलोगा सार, sin 90 की value कितनी होती है, 1 होती है, तो इधर 1 हो जाएगा, इधर भी आपके 1 हो जाएगा, यानि 1 by 0 की form तो नहीं बन रही है, बहुत अच्छी बात है, यह तो पुरा 0 हो गया, यह 0 हो गया, यानि इधर कितना बच्चेगा, 1, इधर कितना बच्चेगा, 1, यानि X upon A की value कितनी आ गई, आप बोलो, incar किसर才, यहां से X upon A की value कितनी आ गई, और Y upon B की value कितनी आ गई, आप से पुचा कहे, X square Plus A square, X square upon A square, प्लस Y square upon B square qi value, तो साह 2 क पढ़ रहा तो आपको क्या करना है दोनों को एड़ करना थो और आपका अंसर आ जाता टू इस दा करेक्ट आंसर कही नज़र आ रहा है कि option number C में नज़र आ रहा है I hope मज़ाया होगा मज़िदार questions अपने कर लिए सारे type अपने cover कर लिए अब आपसे कल कुछ नए बहुत बैतरीं questions के साथ जो आपके previous exam में आए हुए है उन questions के साथ आपसे मुलाकात होगी तब तक अपना ध्यान रखिए स्वस्त रहिए मस्त रहिए जै हिन जै भारत धन्यवाद